Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं prashant dhawan. Now recently Elon Musk ने एक बहुत ही मैं कहूँगा यूनिक बात बोली। उन्होंने यहाँ पर यह कहा है कि धरती आज के समय विटनेस कर रही है एक Population Collapse. लगातार बहुत से देशों में पॉपुलेशन तेज़ी से गिर रही है और इसलिए ये चाहते हैं कि लोग ज़्यादा प्रोक्रिएट करें। प्रोक्रिएट मतलब कि ज़रा रिप्रोड्यूस करें, ज़रा बच्चे यहाँ पर पैदा करें। नाउ ये जो इनकी स्टेटमेंट है इस पर बहुत से आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं पूरी दुनिया में। ये जो यहाँ पर वर्ड है Population Collapse, यही अपने आप में वर्ड ऑफ द डे बन गया। काफ़ी जगह लोगों ने इसको काफ़ी डिस्कस किया। ना इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या जेन्युइनली Population Collapse, बहुत तेज़ी से पॉपुलेशन का गिरना, इवेंचुअली क्या ये ह्यूमन काइंड के लिए ख़राब होगा या फिर एक्चुअली इसके काफ़ी एडवांटेजेस भी हो सकते हैं। बाय द वे मैं आपको ये बता दूं कि Elon Musk को आप अगर देखें तो इनके खुद आज के समय सात बच्चे हैं और जो Elon Musk का पॉइंट ऑफ व्यू है कि आबादी बहुत तेज़ी से गिर रही है, इससे इवेंचुअली ह्यूमन काइंड को नुकसान ही होगा। इसको काउंटर करने के लिए बहुत से आपको और लोग भी मिलेंगे जो यहाँ पर ये कहते हैं कि अगर पॉपुलेशन डिक्लाइन होती है तो ये ह्यूमन पॉपुलेशन के लिए काफ़ी अच्छा होगा और साथ ही साथ धरती के लिए भी काफ़ी अच्छा होगा। यहाँ पे आप देखोगे इस पर आर्टिकल है why we should embrace population decline, क्यों हमको एक्सेप्ट करना चाहिए और खुशी मनानी चाहिए कि पॉपुलेशन डिक्लाइन हो रहा है दुनिया भर में। ना फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आपका क्वेश्चन आएगा कि अभी के लिए तो पॉपुलेशन डिक्लाइन नहीं हो रहा, अभी तो ग्लोबल पॉपुलेशन तो बढ़ ही रही है, अफ्रीका में, इंडिया में, इवन एशिया के बाकी देशों में भी आप अगर देखो तो पॉपुलेशन ऑल टुगेदर बढ़ रही है। मगर प्रेडिक्शंस यहाँ पर यह है कि जिस तरीके से अर्बनाइजेशन हो रही है, जिस तरीके से फैमिली स्ट्रक्चर चेंज हो रहे हैं, जो हमने यूरोप में देखा है बहुत ही जल्द वो आपको एशिया में और हो सकता है कुछ हद तक कुछ चुनिंदा कंट्रीज में आपको अफ्रीका में भी देखने को मिले। यहाँ पे आप देख पाओगे लैंडसैट की इस पे काफ़ी अच्छी स्टडी है कि World Population मिड सेंचुरी से गिरनी शुरू हो जाएगी। मतलब कि दो हज़ार पचास से आप मान के चल लीजिए कि World Population में आपको धीरे धीरे एक गिरावट आपको देखने को मिलेगी। और अभी के लिए प्रेडिक्शन यहाँ पर यह है कि जब तक ईयर टू थाउजेंड वन हंड्रेड आएगा तब तक World Population हो जाएगी एट पॉइंट एट बिलियन। तो मतलब यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि बहुत से रीजन्स में फर्टिलिटी बहुत ज़्यादा कम हो रही है और यहाँ पे पॉपुलेशन डिक्लाइन आपको देखने को मिलेगा। भारत में भी हम मान के चल रहे हैं कि दो हज़ार चालीस पचास के आसपास हम देखेंगे कि एक शार्प पॉपुलेशन डिक्लाइन आएगा और बाय द ईयर टू थाउजेंड टेन भारत की आबादी होगी लगभग सौ करोड़ के आसपास। अभी भारत की आबादी है ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं वन फोर्टी करोड़ के आसपास हम पहुंच चुके हैं। तो मतलब एक मैसिव फॉल आपको देखने को मिलेगा, करीब चालीस से लेकर तीस करोड़ की हमारी आबादी कम हो जाएगी आने वाले सौ साल में। और चाइना का जो Population Collapse है ये इससे भी ज़्यादा बड़ा होगा। इनकी आबादी अभी के लिए वन फोर्टी वन करोड़ के आसपास है, ये गिर के हो जाएगी seventy nine crore by the year two thousand and one hundred. Now ये मैं आपको बता दूं कि यहाँ तक पहुँचते पहुँचते बीच में इंडिया में एक पॉपुलेशन स्पाइक भी आएगा। एक टाइम पे हमारी आबादी 160 170 करोड़ के आसपास भी पहुंच जाएगी। मगर फिर उसके बाद हम यहाँ पे एज्यूम करके चल रहे हैं कि जैसे जैसे भारत में वुमेन एम्पावरमेंट होगी, तरक्की होगी, एक फैमिली को नर्चर करना, एक बच्चे को बड़ा करना बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाएगा, लोग अपने आप ही छोटे परिवार रखा करेंगे। और इसी बात को लेकर यहाँ पर Elon Musk चिंतित है। एक्चुअली ना सिर्फ Elon Musk, आपको याद होगा 2019 में Elon Musk और जैक मा ने एक लेजेंडरी आपस में वार्तालाप करी थी लोगों के सामने, और यहाँ पे जैक मा ने Elon Musk को ये बताया था कि इनके हिसाब से एआई का मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं है, एआई मतलब अलीबाबा इंटेलिजेंस। लेजेंडरी कॉन्वर्सेशन है, अगर आप ऑनलाइन कभी सुनना चाहें तो सुनिएगा। खैर, इस पूरी कॉन्वर्सेशन में सिर्फ एक मुद्दे पर Elon Musk और जैक मा ने एग्री किया, सहमति जताई, वो ये था कि दुनिया आज के समय बिल्कुल एक Population Collapse फेस कर रही है और ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होगी दुनिया के सामने। ना अब यहाँ पे आप कहोगे वेट, पॉपुलेशन कम होगी, इसके फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, नुकसान क्या है? पॉपुलेशन कम होगी तो ऑब्वियस सी बात है एनवायरनमेंट को बहुत ही एक पॉजिटिव इंपैक्ट देखने को मिलेगा, ग्लोबल वार्मिंग की जो प्रॉब्लम है ये काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ जाएगी। फिर आप ये भी सोच कर देखिए, अगर पॉपुलेशन कम होती है तो जो प्रॉपर्टी प्राइसेस है ये भी काफ़ी हद तक गिरेंगे, लोग ज़रा बड़े घर अफोर्ड कर पाएंगे, लोगों के लिए Resources ज़्यादा होंगे। मगर यहाँ पे Elon Musk मानते हैं कि नहीं, अ, अगर पॉपुलेशन बहुत ही लंबे समय में, मतलब कि कम से कम हम यहाँ पे बात कर रहे हैं 600-700 साल में माइन्यूटली थोड़ी बहुत कम होती है तब ठीक है, मगर जिस टाइप का पॉपुलेशन फॉल हमारे सामने आने वाला है ये ग्लोबल इकोनॉमी को इस तरीके से तहस नहस कर देगा कि हम रिकवर नहीं कर पाएंगे। इमीडिएटली क्या होगा कि बहुत सारी प्राइवेट कंपनीज के लिए मार्केट ऑलमोस्ट गायब हो जाएगी। और सबसे बड़ा इशू यहाँ पर यह भी होगा कि बाय द ईयर 2100 यंग पीपल बहुत ज़्यादा कम होंगे, ज़्यादातर जो दुनिया की आबादी होगी ये होगी एज्ड, क्योंकि जिस तरीके से मेडिसिन में तरक्की हो रही है, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में तरक्की हो रही है, तो लोगों की जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है ये भी बढ़ेगी। भारत में भी हम देखेंगे कि लोग आराम से 80-90 साल तक जी जाएंगे। तो Elon Musk का मेन कंसर्न यहाँ पर यह है कि आने वाले 70-80 साल में World Population बहुत बूढ़ी हो चुकी होगी, कोई ग्रोथ नहीं होगी, कोई यहाँ पर तरक्की नहीं होगी, सब कुछ स्टैग्नेट कर जाएगा। और उसके बाद हो सकता है कि सिविलाइजेशन का भी डिक्लाइन आए, ओवरऑल मैनकाइंड तरक्की करना ही बंद कर दे, स्पेस की जो एक्सप्लोरेशन का सपना है ये भी यहाँ पे ख़राब हो जाए। अ, Elon Musk ऑफकोर्स आपको पता होगा बहुत बड़े सपोर्टर हैं मार्स को कॉलोनाइज करने के। ये मानते हैं कि ह्यूमन काइंड का अल्टीमेट मिशन यही है कि पूरे सोलर सिस्टम में जो वेरियस प्लैनेट्स हैं, अ, जहाँ पे ऑफकोर्स आप खड़े हो सकते हैं, वहाँ पर ह्यूमन बींग्स की कॉलोनीज हो। तो मार्स को ये कॉलोनाइज करना चाहते हैं। ये यहाँ पर कह रहे हैं कि अगर धरती में ही यंग पॉपुलेशन बहुत कम बचेगी तो मार्स को हम पॉपुलेट कैसे करेंगे, दैट विल बिकम इम्पॉसिबल। फिर इसके अलावा इन्होंने इससे पहले एक और पॉइंट भी उठाया है, वो है इनइक्वालिटी का, कि भविष्य में क्या होगा कि जो अमीर लोग हैं इनकी तरह Elon Musk के पास आज के समय एक प्रॉब्लम तो बिल्कुल नहीं है, और वो है पैसे की चिंता। इनको कोई चिंता नहीं है यहाँ पे कि इनके पास कितने बच्चे हैं, स्कूल की फीस कितनी है, उनके उन पर कितना खर्चा होता है। He is one of the richest people in the world. तो भविष्य में क्या होगा कि जो लोग बहुत ज़्यादा वेल्दी हैं उनकी फैमिलीज बहुत बड़ी होंगी, वो यहाँ पे आराम से आठ आठ नौ नौ बच्चे पैदा कर पाएंगे, वेराज जिन लोगों के पास पैसा कम है वो यहाँ पर मुश्किल से एक बच्चा रेस कर पाएंगे। और Elon Musk जिस इकोनॉमिक कोलैप्स की बात कर रहे हैं आबादी के गिरने की वजह से, उसके बारे में तो आप अगर देखो तो आज से कई साल पहले जॉन मेनार्ड कीन्स ने भी एक ऐसे लिखा था कि some economic consequences of a declining population. उसमें उन्होंने यहाँ पर यह कहा था कि जब पॉपुलेशन तेज़ी से गिरेगी इन द फ्यूचर तो उसके बाद बहुत ही लंबे समय तक, कई सदियों के लिए हो सकता है कि ग्लोबल इकोनॉमी रिसेशन में चली जाए। मगर एक तरफ तो खैर इकोनॉमिक लॉस हो सकता है कि देखने को मिले, मगर साथ ही साथ आपको एक और थ्योरी के बारे में बताना चाहिए, ये है गेरियाट्रिक पीस थ्योरी। यहाँ पर कई लोग ये मानते हैं कि आज से 70-80 साल बाद जब दुनिया की ज़्यादातर आबादी बूढ़ी होगी तो उस वक्त ऑटोमेटिकली कंट्रीज में पीस हो जाएगा, कंट्रीज आपस में लड़ेंगी नहीं। तर्क यहाँ पर यह है कि countries will be too old to fight, इनके पास यंग पॉपुलेशन बहुत कम होगी, जो गिनती की यंग पॉपुलेशन होगी वो यहाँ पे कोई ना कोई मैनुअल वर्क कर रही होगी, या जो ओल्ड पॉपुलेशन है उसकी केयर टेकिंग कर रही होगी। यहाँ पे ऑटोमेटिकली वर्ल्ड पीस कायम हो जाएगा under the geriatric peace theory. Of course ये बस एक थ्योरी है, हमें ये हंड्रेड परसेंट पता नहीं है कि ये एक्चुअली होगा भी या नहीं। बट ओवरऑल देखिए Elon Musk ने एक बहुत ही डिफरेंट पर्सपेक्टिव प्रेजेंट किया है Population Collapse का। इनके हिसाब से ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और अगर इसको सॉल्व नहीं किया गया, अगर आज के समय वो देश जहां पर फर्टिलिटी रेट बहुत ज़्यादा कम है, प्राइमरली जापान, उसके अलावा कई यूरोपियाई देश, वहां पर ऐसी नीतियां नहीं बनाई गई जिससे पॉपुलेशन जल्दी से बढ़ती है, तो इससे इन द फ्यूचर बहुत प्रॉब्लम्स आने वाली है। सो फाइनली यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूँगा एक क्वेश्चन कि क्या आप यहाँ पर Elon Musk से एग्री करते हैं या फिर यहाँ पे आप मानते हैं कि नहीं, एक्चुअली ओवरऑल ग्लोबल पॉपुलेशन जब कम होगी तो चाहे इसके नेगेटिव इम्पैक्ट हो मगर पॉजिटिव इसका इम्पैक्ट ज़्यादा होगा और ओवरऑल ह्यूमन लाइफ्स इंप्रूव होंगी। लिखेगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। I am sure all of us would like to read your answer. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, any examination, simply जाओ Unacademy डॉट कॉम पे, चूज करो यहाँ पे exam of your choice. For example अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं for UPSC, click on UPSC CSE, get subscription और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। जो प्लस कोर्स है 24 मंथ्स का, ये आपको पड़ेगा सिर्फ थ्री थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ का, जिससे आप यूपीएससी प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी घर बैठ के काम करते हुए कहीं भी आप कर सकते हैं। लेक्चर्स आप देख पाएंगे टैबलेट पे, कंप्यूटर पे, एनीवेयर यू वांट। मगर ये प्राइस कभी भी पे मत कर देना। यूज़ करो यहाँ पे promo code PD10 and the prices will fall even more. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always, God bless you all.